आप सभी का सबसे पहले स्वागत है बज़ूका में। क्या कहना चाहेंगे, 100 एपिसोड कंप्लीट हो गया है, इस खुशी के मौके पर?
जिस तरह से dhartiputra nandini छाया हुआ है, वैसे भी बज़ूका छाया हुआ है। और मेरे साथ मेरे भाई, अ, हमारे शो के एचओपी पांडे जी हैं, आदर्श जी हैं। तो कैसा लग रहा है आपको 100 एपिसोड पूरा हो जाने के बाद?
बहुत अच्छा रहा और चैलेंजिंग रहा हमारे लिए, लेकिन जैसे हमारे लिए सारे शो वैसे हम लोग इस तरह मेहनत करते हैं और होप सो आगे बहुत अच्छा और भी होगा। और मैम के साथ काम करने का पहला अनुभव है हम लोगों का, तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। बहुत अच्छा ट्रीट करती हैं वो, कभी वर्कर की तरह नहीं समझती हैं। हम लोग बहुत हैप्पी हैं उनके साथ काम करके और शो हमारा नंबर 1 पे है और कोशिश करेंगे कि ये हमेशा इसी पे बना रहे। Thank you.
आ, ये शो, अ, बिना पांडे जी के अधूरा रहता। पांडे जी मेरे <laughs> 18 साल पुराने दोस्त हैं। जिस तरह से दीपिका मैडम इस शो के लिए खास है, उसी तरह से पांडे जी भी खास है। तो जानते हैं कि पांडे जी को कैसा लग रहा है। 100 एपिसोड 3 जनवरी को पूरा हुआ है और अभी 100 नहीं, हमें 1000 तक जाना है। तो ये फिलहाल 100 एपिसोड की जर्नी कैसे रही, वो पांडे जी से पूछते हैं।
बहुत अच्छी रही जर्नी, हम तीनों मिलके बहुत अच्छे से किए और दीपिका जी के साथ काम करके बहुत ही अच्छा लगा। और हम सोच रहे हैं कि हज़ार नहीं 2000 एपिसोड हम लोग ये शो को करें और सबका सपोर्ट मिलता है, पूरी यूनिट की सपोर्ट है, सभी आर्टिस्ट के जितने टेक्नीशियन हैं सबकी सपोर्ट मिल रही है और अच्छे से कर रहे हैं हम लोग और अच्छे से शो जा रहा है।
तो आपने कलाकारों का इंटरव्यू तो बहुत देखा होगा, लेकिन, अ, कैमरे के पीछे हम लोग काम करते हैं और, अ, उनकी भी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो आज, अ, अभी अभी 100 एपिसोड हमारा पूरा होकर के गया है, हमें बहुत अच्छा लग रहा है। और thank you Bazooka, आप हमारे सेट पर आते रहिए। 500 हुआ 1000, जैसे जैसे जिस मुकाम पर हम पहुंचेंगे बज़ूका का साथ भी बना रहे। देखते रहिए dhartiputra nandini नज़ारा टीवी पर सोम से शुक्रवार सिर्फ 8:30 बजे। Thank you.
पक्का जरूर, अ, 1000 जाएगा। और Nandini को लोग इतना प्यार दे रहे हैं, इस समय टीआरपी भी काफ़ी बढ़ चुकी है Nandini की, लोग Nandini को सराहते हैं, इतना प्यार देते हैं, तो आपको कैसा फील होता है?
जब मैं Nandini से पहली बार मिला था, अ, लुक टेस्ट पर, तो हमारी कुछ 4-5 मिनट की बातचीत हुई थी, तब मुझे पता चला था उसने पहले क्या किया हुआ है। लेकिन, अ, उसके अंदर जो एनर्जी थी उसी दिन समझ में आ गया था कि हम सबका जो सिलेक्शन है वो राइट सिलेक्शन है। और आज 100 एपिसोड के बाद हमें महसूस हो रहा है कि हमारा फैसला बिल्कुल सही था। और, अ, हर सीन में जब Nandini परफॉर्म करती है तो शूटिंग के दौरान ही हमें बहुत अच्छा लगता है, बहुत ऊर्जा महसूस होती है और बाद में स्क्रीन पे वो तो और भी अच्छा लगता है।
और दीपिका जी के बारे में क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि दीपिका जी नहीं होती तो आज ये शो इतना बड़ा नहीं हो पाता।
दीपिका जी के बारे में कुछ भी कहना सूर्य को दिया दिखाना के बराबर है। आ, वैसे तो इस शो की प्रोड्यूसर हैं, सबसे मेन आप कह सकते हैं, और वो इस शो में Sumitra Devi का किरदार भी निभा रही हैं। सिर्फ एक्टर प्रोड्यूसर वो इस तरह के प्रोड्यूसर नहीं है कि वो सिर्फ कुर्सी पर बैठी रहे और आप उनको जाके चीज़ें बताओ, वो पूरी हर जगह इन्वॉल्व होती है और उनका मार्गदर्शन हम लोगों को हमेशा मिलता रहता है। इसके बारे में आदर्श जी और पांडे जी ज़्यादा कहेंगे क्योंकि हमेशा हर छोटी सी छोटी चीज़ों पर डिस्कशन होता है। क्या कहेंगे आदर्श जी?
हम लोग बोल चुके हैं कि दीपिका मैम प्रोड्यूसर तो हैं, लेकिन एक्टर्स भी हैं इसमें, अच्छा मेन सेंटर करेक्टर कर रही हैं, तो सेट पे हमेशा रहती हैं सुबह से शाम तक और बहुत हार्ड वर्किंग है और सब जगह नज़र, कोशिश करते हैं कि सब जगह उनका इन्वॉल्वेशन रहे, नज़र रहे। और हमको भी बड़ा बड़ा अच्छा लगता है उनके साथ काम करके, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर कुछ ऐसा होता है तो वो पॉजिटिवली बोलती हैं और वो हमारे लिए सबके लिए बहुत अच्छा है। और शायद इसी का यही एक और भी कारण है कि हमारी यूनिट भी अच्छी है सारी और सब लोग मेहनत से काम करते हैं और देखते हैं कितना क्या, बट कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम एपिसोड हो और अच्छे बने, जैसे बन रहे हैं अभी तक बनते आए हैं। बाकी धीरज जी हमारे,
पांडे जी आप बताएं मैडम के बारे में किस तरह का सलाह देते रहे?
मुझे जो कहना था मैंने कह दिया, क्योंकि मैं <coughs> का मार्गदर्शन ही बहुत काफ़ी है, जो जिस जिस तरह से वो सपोर्ट करती हैं और जिस तरह से हम लोग का हौसला बढ़ाती हैं, बहुत ही मतलब सराहनीय है। अब धीरज जी जो हैं वो बताएंगे आपको।
धीरज जी हमारे शो के बड़े धुरी हैं, इनका सपोर्ट बहुत बड़ा सपोर्ट है इस टीम के लिए, इस शो के लिए और स्पेशली इस प्रोडक्शन हाउस के लिए। तो और हमारे मित्र भी बहुत अच्छे हैं, तो हम लोग आपस में कुछ भी होता है हम लोग आपस में एक दूसरे से सलाह मशवरा करते हैं, फिजिकली नहीं तो फ़ोन पर ही सही। तो कहीं ना कहीं शो को पॉजिटिवली हम लोग तीनों ही हम लोग बहुत अच्छे से करने की कोशिश कर रहे हैं और होप सो कि आगे हम लोग जितने भी एपिसोड करें अच्छे से करें और इस कंपनी में भी एक सौ, दो सौ, चार सौ, दस सौ बहुत जल्दी उम्मीद है ऐसा कुछ आने वाले टाइम पे होगा।
इतने दिनों में काफ़ी उतार चढ़ाव आया होगा, सबसे अच्छा आपकी बॉन्डिंग किसके साथ बनी है अब तक?
वैसे तो कोई भी सफल चीज़ के पीछे पूरी टीम होती है, तो स्पॉट बॉय से लेके ऊपर तक होता है, लेकिन अगर आप खास बॉन्डिंग कहिएगा तो इन दोनों के साथ और दीपिका मैडम के साथ है। दीपिका मैडम के साथ तो मैं 2016 से हूँ, हम लोगों ने साथ में मिलके काफ़ी काम किया है। तो दीपिका मैडम के साथ था ही, पांडे जी के साथ 18 साल से पुरानी दोस्ती थी और इस शो में आदर्श जी मिले। और कैमरे उस तरफ बैठे वो कैमरे से हमेशा परहेज करते हैं हमारे डायरेक्टर साहब शशांक जी। तो आइए मैं उनको दिखाता हूँ। <clears throat> शशांक जी जो है हमेशा कैमरे से पीछे भागते हैं, आज डायरेक्टर साहब हैं। एक आप पूछ रहे थे अभी बॉन्डिंग, तो एक नए दोस्त ये मिले हमें इस शो में। कैसा लग रहा सर, 100 एपिसोड आपने पूरा कर लिया?
बहुत अच्छा लग रहा है इनके साथ काम करना, ये बढ़िया हुआ है।
दीपिका जी के साथ बहुत सारी यादें हैं।
गालिब बनाई तो अलग यादें हैं, दीनदयाल किया एक अलग यादें हैं, और जब ये dhartiputra nandini कर रहे हैं तो ढेर सारी उनकी यादें हैं। और सबसे बड़ी बात है कि वो छोटी सी छोटी चीज़ को कभी नज़रअंदाज नहीं करती है। यही कारण है कि हम लगातार छः महीने से नंबर वन बने हुए हैं।
धीरज जी, जैसे कि अभी राम मंदिर भी बन रहा है और दीपिका जी इस समय काफ़ी बिजी हैं, अयोध्या में जा रहे हैं, तो राम मंदिर बन रहा है, आप कितने खुश हैं?
मैं बहुत खुश हूँ। पहले तो मेरा अयोध्या जाने का नहीं था, लेकिन दीपिका मैडम जी ने कहा और मैं उनके साथ ही जा रहा हूँ, तो मेरे लिए बड़ा सौभाग्यशाली दिन है कि मैं उस समय अयोध्या में मौजूद रहूँगा।
वाह, फैंस को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो आपके शो को काफ़ी प्यार देते हैं?
फैंस को यही मैसेज देता हूँ कि आप खुद भी देखिए और अपने दोस्तों को भी बताइए dhartiputra nandini के बारे में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्शक dhartiputra nandini के लिए मिल सके।
Thank you sir, thank you channel ID.
Thank you so much. आप देख रहे हैं बज़ूका टीवी और देखते रहिए, अपना प्यार बज़ूका टीवी के साथ बनाए रखिए और हमारे साथ भी dhartiputra nandini के परिवार के। Thank you. मैं dhiraj mishra विदा लेता हूं आपसे।